एताम दृष्टिम अवष्टभ्य नष्टात्मानो आत्मबुद्धयः प्रभवन्ति उग्र कर्माणः क्षयाय जगतो अहिताः। नमस्कार मित्रों। मित्रों, ये जो श्लोक है भगवद गीता के सोलहवें अध्याय का नौवां श्लोक है, जिसे हम आज गहराई से समझेंगे। तो आइए सबसे पहले इसके अर्थ को समझते हैं। तो जो श्लोक है वो कहता है, एताम दृष्टिम अवष्टभ्य, अर्थात ऐसे दृष्टि को रोक कर, नष्ट आत्मानो अल्पबुद्धयः, अर्थात स्वयं को नष्ट करते हैं मूर्ख, प्रभवंती उग्र कर्माणः, अर्थात उत्पन्न होते हैं उग्र कर्म करने वाले, क्षयाय जगतो अहिताः, अर्थात क्षय के लिए ऐसे जगत के शत्रु। तो आसुरी प्रवृत्ति वाले लोगों के अनुचित दृष्टिकोण की व्याख्या करने के पश्चात अब श्री कृष्ण कहते हैं कि इस प्रकार अपनी दृष्टि को अवरुद्ध करके आसुरी व्यक्ति स्वयं को ही मूर्ख बनाते हैं और उनके ऐसे दृष्टिकोण के कारण उनसे उग्र कर्म उत्पन्न होते हैं और उनके ये जो उग्र कर्म होते हैं वह जगत में बहुत सी पीड़ा को उत्पन्न करते हैं। इस प्रकार से ये जगत के ही शत्रु बन जाते हैं। तो आप देखिए कि हमारे चारों ओर बहुत सारा संघर्ष है और ये जो संघर्ष हम घटित होते हुए देख रहे हैं, इसके द्वारा इस संसार में बहुत सा दुख उत्पन्न होता है। और यदि हम यदि हम पीछे जाएं, इतिहास में पीछे जाएं, तो हम देखेंगे कि इसी प्रकार के संघर्षों के कारण कितनी सारी पीड़ा जो है इस संसार ने झेली है। तो ये जो सारी पीड़ा इस संसार ने झेली है, ये वास्तव में केवल इसी कारण से झेली है क्योंकि जो संसार को देखने का हमारा दृष्टिकोण रहा है वह उचित नहीं रहा है। इस संसार में प्रायः लोग इसको ठीक प्रकार से समझ नहीं पाते हैं और इसी कारण से ये सारी समस्याएं उत्पन्न होती हैं। तो होता क्या है कि हम सभी वास्तव में अपने अहंकार के साथ में तादात्म्य कर लेते हैं और इस अहंकार के साथ में तादात्म्य करने से होता ही है कि हमारे भीतर स्वार्थ की भावना उत्पन्न होती है और जो भी कार्य स्वार्थ की भावना से किया जाता है वह कार्य वास्तव में बुरा कर्म ही होता है, क्योंकि वैसा जो कर्म होता है वह ईश्वर की सेवा के लिए नहीं किया जाता, वह ईश्वर को अर्पित नहीं किया गया होता है, अपितु ऐसा जो कार्य होता है वह केवल स्वयं के भोग के लिए या अपने अहंकार की सेवा के लिए किया जाता है। और कोई भी कार्य जो कि ईश्वर के लिए नहीं किया जा रहा है, जो कि सेवा के रूप में नहीं किया जा रहा है, वह अंततः बुरा कर्म ही होता है, क्योंकि वह क्षीण ही हो जाएगा।
और जो अहंकार है जिसके साथ में लोग जो है अपने कार्यों को करते हैं, तो ये अहंकार जो है यह भी मृत्यु के साथ में नष्ट हो जाता है। तो इस प्रकार से उनके सभी कर्म जो होते हैं वो वास्तव में व्यर्थ ही जाते हैं और ये व्यर्थ कर्म जो होते हैं ये वास्तव में बुरे ही कर्म हैं। तो यदि हम अपने स्वार्थ पर अंकुश लगा सकें तो इस संसार में जितनी भी समस्याएं हैं वो है सभी समस्याएं वास्तव में स्वतः ही समाप्त हो जाएंगी। किंतु ऐसा हो नहीं पाता है क्योंकि हम इतने भयभीत हैं कि हम अपने अहंकार पर अंकुश नहीं लगा पाते। तो एक उदाहरण के रूप में देखिए देखिए कि मान लीजिए आपने देखा होगा कि जो राष्ट्रीय महामार्ग होते हैं या जो राजमार्ग होते हैं उन पर आप देखेंगे कि बहुत ट्रैफिक जाम लगता रहता है। अब यदि इस राज राजमार्ग पर वाहन चलाने वाले जो सभी वाहन चालक हैं वह थोड़ा सा धैर्य रख लें, यदि वह निस्वार्थ भावना के साथ में यातायात के जो नियम हैं उनका पालन करने लगें, तो आप देखेंगे कि इस प्रकार से राजमार्गों पर जो ट्रैफिक जाम लगता है वह स्वयं ही समाप्त हो जाएगा। राजमार्ग पर कोई ट्रैफिक जाम होगा ही नहीं। किंतु लोग जो होते हैं वह अधीर होते हैं और ट्रैफिक नियम जो होते हैं उन्हें तोड़ देते हैं और इस प्रकार से आप देखिए कि ट्रैफिक जाम लग जाता है। तो ये जो स्वार्थी भावना है, ये जो स्वार्थी कार्य करते हैं, इसी के द्वारा वास्तव में संसार में पीड़ा उत्पन्न होती है और संसार में सारी पीड़ा इस समय पे जो हो रही है वह इसी कारण से हो रही है क्योंकि हम स्वार्थी हैं। तो जो आसुरी लोग हैं वह इस प्रकार से स्वार्थी रूप से कार्य करके, ये सोच करके कि मैं मेरा शरीर हूँ, मेरे अहंकार का मैं बढ़ावा दूंगा, मैं अपने अहंकार को, इस प्रकार से जब कार्य करके स्वार्थी भावना से कार्य करते हैं तो वह इस संसार को बहुत सारा दुख देते हैं और उनका जो अहंकार है वो तो नष्ट ही होने वाला है। तो जब उनका अहंकार नष्ट होने वाला है तो उनके जो सभी कार्य होते हैं वह सभी कार्य भी वास्तव में क्षय के लिए ही हो रहे होते हैं। तो इसीलिए श्री कृष्ण यहाँ पे कह रहे हैं कि उनसे बहुत से उग्र कर्म उत्पन्न होते हैं और वह इस जगत के शत्रु होते हैं जो कि अंत में क्षय को ही प्राप्त होंगे। तो यही संदेश यहाँ पर श्री कृष्ण का था। आशा करता हूँ कि मैंने इस श्लोक को आपको अच्छे से समझा दिया होगा। चलिए इसी के साथ इस वीडियो को हम यहीं पे समाप्त करते हैं। नमस्ते।